नमस्कार साथियों सुपागत है आपके अपनी ट्रीटीचन सक्सस की नेटिटिब्यों साथियों आज हम लेकर कहा है आपके लिए टॉप 10 के कोस्टन 10 questions है, बड़े ही महत्वपूर्ण question है मात्र 10 questions इसे पहले current affairs के लिए मतलब लगातार सभी लोगों का comment आ रहा है message आ रहा था कि सर current affairs पर कुछ किया जाए current affairs पर कुछ किया जाए तो इसे पहले हमने 25 प्रस्णों का set हमने डाला था और अभी 110 प्रस्ण लेकर का है मात्र 10 प्रस्ण है लेकिन बहत्रीन प्रस्ण एकदम सभी एक्जाम की दृष्टी कौन से एकदम महत्वपूर्ण है इसलिए एक एक करके देखिएगा एकदम बहत्रीन धंग से आपको हम बताने का पढ़ियास कर रहे हैं चरहां से शरवात करते हैं पहले प्रस्ण फर चर्लिकorp में क्या लगता है पताइए किसके साथ जाएंगे आप लोग हमें तो लगता है कि बिल्कुल सब लोग का मन बन चुका होगा कि नहीं हमें एक साथ ही जाना चाहिए कि यहाँ पर कहीं जो पहले अपसन है पढ़े भारत अभियान कहीं नहीं कहीं यह सिक्छा से जुरा हुआ लग रहा है भासा certificate सेलफी अभियान लग रहा है कि भासा certificate मतलब सिक्चा से जुरा हुआ ये भी है और समाज सुधार भी सिक्चा से ऐसा ऐसा आप लोग ठिंक कर रहे होंगे बिल्कुल है कि नहीं लेकिन आपका आंसर क्या हो जाएगा बिल्कुल ही होगा और यहां देखेंगे आप जो पड़े भारत अभियान है इसके तहत आपको पहली से ले करके आटवी तक के बच्चों को मातली भासा में पाठ पुस्तक उपलब्द कराना साती सात उसके सीखने के अस्तर में सुधार हो इसके लिए पड़े भारत अभियान की सुरुवात की गई है दूसरा दिखेंगे जनी सिक्चा मतलाले से जुझ रहा है दूसरा दिखें भासा संटिफिकट सेलफी अभियान ये भी जो है सो आपका भासा संगम मोबाइल एप है ठीक है आप लोग भी लोड़ करके देख सकते हैं भासा संगम मोबाइल एप ठीक है भासा संगम मोबाइ कर सकते हैं इसके लिए ये एप बनाया गया है आप इन भासाओं को सभी भासाओं को आप बिल्कुल सीख सकते हैं इसलिए ये जो है सो भासा सर्टिफिकट सेलफी अभियान चलाया गया है ये भी आपको सिक्षा मंतराले से जुरा हुआ है तीसरा समाज सुधार अभियान ये साथ साथ दहेज एवं बाल विवाह दहेज और बाल विवाह पर जो इसको समाप्त करने के लिए यह अभियान चलाएगा बिल्कुल खतम करने के लिए जीरो टॉलरेंस जिसको कहते हैं नी सुन्नी पर चला जाना ठीक है एक दम जीरो करने के लिए अभियान क्या है नीती आयो के साथ-साथ जो Rocky Mountain Institute है उसके द्वारा जो पुराने वाहन है जो परदूसर नुत्पन करने वाले वाहन है उन सब को जो हटा करके इलेक्टिक वाहन को लगाया जाए इसके लिए यह अभियान चालू किया गया है तो बिल्कुल आपको इन चारों अभियान को धियान रखना है समाज सुधार तो धियान रखेगा ही रखेगा पड़े भारत अभियान और बासा सर्टिफिकट अभियान यह आपको सिक्षामत राले से जुरा हुआ है एकदम बहतरीन अंदाज में आपको बताया जारा इसलिए फटाक से अपने लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ सिर तुरा ख़रीन एकदम फटाक से अगला है मलटी डैमेंशनल प्रॉवर्टि जो इंडेक्स दोलार एकीश के नुसार बिहार की स्थिति क्या कहते है जो multi-dimensional poverty index है इसको हम कहते क्या है पहले यह जान लीजिए यह आपको जो है राष्क टिडिये इसको कहते है बहु आयामी निर्धनता सुचकांग कहते है यह तीन चार आठ चीजों को देखे आठ से दस चीजों पर क्या किया जाता है गौर किया जाता है उसके अनुसार यह नि बासतर क्या है इन सबी को देखकर करके यह है index जारी किया जाता है यह number 2021 में जारी किया गया है इससे पहले किया नाम था नाम में बताएंगे आप लोग की पुराना नाम क्या था आप詐लोँ बता आयोग है इसे आगर बात करेंगे तो सबसे कम अगर गरीवी की अगर देखा जाए तो आपको जो केरल है केरल में केरल के 0.71 लोग ही मात्र गरीवी रेखा में आते हैं गरीब हैं उसके बाद दूसरे अस्तान पर देखेंगे पुड्डू चेरू है सबसे कम में एक दिस्टानों साथ दू लोग जो है सो इतने परसेंट लोग है लेकर वह ही बिहार की बात करें सर तो बिहार की बिहार में आपका उनसर दस्वलब 51.91% लोग जो है आदा से जायदे लोग गड़ीव है और दूसरे अस्थान पर गड़ीवी में 42.16% लोग है यह सब बहुत ही नीचा है ठीक है इसे ध्यान लखेंगे आप लोग चलिए आगे भरते हैं देखें कुस्चन लख अंब 3 क्या करता है? तीसरा नमर है सटत बिकास उचकांग जो सड़ी जी 2021 है दिया गया है लेकिन दू नम्मर पर बात कर लें तो दो राजी आ जाता है हिमाचल प्रदेश यानि एच पी लिख लिख लिए सोटकॉट हिमाचल प्रदेश और उसके साथ तमिल नाडू ठीक है तमिल नाडू इन दोनों को जो है सुचहत्ता रंक दिये गया है दूसरे अस् गरीबी नहीं है किस राज में गरीबी नहीं है तो तमिल नाडू में याद रखेगा कौन सा इसा राज है जिसमें गरीबी नहीं है तो तमिल नाडू में तमिल नाडू गरीब नहीं है कौन सा इसा राज है जहां भुखमरी नहीं है तो केरल इसा राज है जहां पर भुख structure होता है, उसके लिए भी जाना जाता है, ठीक है, यहाँपर, साफ पानी के लिए कौन सा राजय जाना जाता है, तो Gowa, साफ सफाई और साफ पानी के लिए Gowa जाना जाता है, इन सब चीज़ को आपको बिल्कुल ध्यान रखना है, लेंगी समानता कहां है तो 36 गढ़ में अगर इस सूचकांग को सताज विकास सूचकांग के अगर बात करें हम लोग तो 76 ने N सूचकांग यानि Good Governance Index 2021 ने किस राजिको प्रताम स्थान दिया ने होना चाहिए था यहां ने किस राजी को प्रसमस्तान दिया दिखे गुड गवर्नेंस की बात हो रही है जब ये 2021 में जारी किया है गुड गवर्नेंस जो दिसंबर 21 में किया गया है ठीक है ये आपको अटल विहारी बाजपेई जी का जर्म दिबस जो 25 दिसंबर है 25 दिसंब अंठावन संकेतों पर या गुड गवरनेंस की जो का इंडेक्स तयार किया गया है इसमें परतम अस्थान पर अगर बात कर लें तो गोवा को परतम अस्थान दिया गया है किसको गोवा को नहीं दिया गया है परतम अस्थान पर कौन है तो ये गुजरात है परतम अस्थान प पीछे है ठीक है सरवजनिक जो आपका बुनियादी धाचा होता है उप्योगता चेत्र होते हैं ऐसे इसको बी गरेड में रखा गया ठीक है इसे भी धियान रखेंगे आप लोग तो गुड गुड गुबरनेंस में इंडेक्स 2021 है इसमें प्रतम अस्तान पर गुजरात दूत साल करने के लिए संसथ में पेस कर दिया है बात्चीत भी हो गई इस पर चर्चाय भी हो गई ये दिसंबर 2021 की बाते हैं दिसंबर 2021 की लेकिन अभी अंतिम रूप से कहेंगे तो कानून नहीं बनाए ठीक है इस बात को बिल्कुल ध्यान रखीएगा ठीक लेकिन यह पास हो तरिके से जो है कानून बन जाता है ठीक है नहीं पूरी पूरिया इसका संपर नहीं हुए लेकिन ये जवेंस पूरिया धीन है यह हो सकता है तो आगे कुछ समय समय में लागू हो जाए ठीक है चलि के आगे बहुत है को सब्सक्राइब स्रिष्ट योजना इसका संबंद किस से हैं यह आपको 6 दिसंबर 2021 को यह क्या हुआ था इसकी सुरुवात की गई है इसमें कहा गया है कि अनुसुचित जाती जन जाती के जो मेधावी चात्र है जो गुनबत्ता पुर्ण आवासिय सिक्षा लेना चाहते हैं वो आबेदन करेंगे और आबेदन करने के बाद वो इस स्रेष्ट योजना के तहत वहां पर रह करके आवासिय रूप से रह करके उस किस राजे से संब्द है जैसे ही मिथला आप नाम सुनिएगा तो कौन सा राज लगाएगा बिहार जो 2021 की बात हो रही है इसमें तीन चीजों को जो है मतलब जी आइटेंग देया गया है भारत सरकार के दोरा जिसमें मगही पान भी है कौन सा है मगही पान जरदालू आम ठ टैग दे दिया गया है ठीक है चलिए आगे बरते अगले प्रस्ट को देखेते हैं टाइम मेगनीज द्वारा बर्श 2021 की बात हो रही है परसन ऑफ दा इयर किसे चुना गया परसन ऑफ दो इयर यह देखिए एलन मस्क जो है इनको चुना गया जो टेसला कंपनी के क्या है सी टेसला कंपनी के सी ओ है एलन मस्क इनको जो है सो यह दिया गया है आगे बरते अगला कुस्चन देखते हैं क्या है देखिए हाली में किस भारतिय क्रिकेटर की बात करें किस भारतिय क्रिकेटर की बात हो रही है किस भारतिय क्रिकेटर ने सभी प्रारूपों से सन्यास ले सब्सक्राइब नाम सुने हुएगा लसित मलिंगा नाम सुने हुएगा लसित मलिंगा मलिंगा ने भी क्या किया है पूरी तरीके से एकदम सन्यास ले लिया सबी इस चीज़ों से और सिरिसंत जो है सिरिसंत भी भारत से है ये भी सुक्तेज गिंदबाज के रूप में जाने जाते थे 2005 में डेब्यू किया था इनोंने ये भी सन्यास लिया है पूरी तरीके से तो option के हिसाब से यहां पर हरवजन सिंग हो जाएगा और हरवजन सिंग की अगर बात करेंगे एक सो तीन Test में यह 417 विक लेने के लिए इनका यह नाम है ठीक है और तीन टेस्ट में 32 विकेट लेने वाले सबसे ये आज तक के ऐसे गिंदबाद है जो तीन टेस्ट में सबसे असरवाधिक 32 विकेट इन्हों नहीं लिया था दुनिया का कोई बॉलर जो है इनको अभी तक मतलब पीछा नहीं कर पाया है आगे बढ़ेंगे देखें अगला लास्ट कोस्टन देख लेते हैं लेकिन अनकी अगर बात कर लें सबसे जाइदा आगरवन की बात करेंगे तो आपको मद्य परदेश में सबसे ज़्यदा बन है पुरे देश के अगर बात करेंगे तो चोबीस दसमलब बासट परतीसत बन है जो जिसको हम कहते हैं लगबग आठ लाक कितना नो हजार आठ लाक नो हजार के आसपास पांसो कुछ सैतिस वर किलो मीटर है ऐसे हैं और यह इंडेक्स कौन जारी करता है इंडिया जो है इंड ठीक है इन सब चीजों को आपको ध्यान डगना है आई होप कि वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर दीजे कमेंट कीजिए दोस्तों के साथ सेर करना ही वीडियो का चलिए वीडियो देखने बहुत बहुत धानिवार